नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप पोहा से बना कुछ अलग तरीके का नाश्ता ट्राई करना चाहते हो तो यकीन कीजिए ये नाश्ता सिर्फ आपके लिए है। तो आप इसे एक बार बना के खा के देखिए, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप पोहा लिया है। तो हमें ये पोहा भिगोए बिना ये रेसिपी बनानी है। तो उसके लिए हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें एक कप पोहा डालना है और अभी इस पोहा को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। तो अभी ये पोहा हमें अच्छी तरह से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक भून लेने हैं। तो अभी ये पोहा अच्छी तरह से भून चुके हैं, ब्राउन हो चुके हैं। फिर हमें एक मिक्सर का बर्तन लेना है और इसमें हमें ये सारे पोहा डालने हैं और इनका हमें एकदम बारीक पाउडर बनाना है। तो मैंने यहाँ पोहा का एकदम बारीक पाउडर बना लिया है। फिर ये रेसिपी बनाने के लिए फिर से हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें एक चम्मच तेल डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें सात आठ कड़ी पत्ता डालने हैं और इन्हें हमें अच्छी तरह से तेल में फ्राई कर लेना है। फिर कड़ी पत्ता फ्राई होने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है और इसे भी हमें अच्छी तरह से तेल में फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर मैंने यहाँ एक पिसा हुआ आलू लिया है, तो ये हमें इसमें डालना है। तो आप इसमें और भी सब्जियाँ डाल सकते हो, जिससे आप इसमें शिमला मिर्च डाल सकते हो, मटर डाल सकते हो। तो अभी हमें फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक कप पानी डालना है। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर इसमें स्वाद अनुसार चीनी डालनी है। फिर आखिर में अभी हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई धनिया डालनी है और इस पानी को अभी हमें अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है।
तो अभी ये पानी अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। फिर हमें इसमें ये पोहा की सारी पाउडर डाल देनी है। और गैस को एकदम बारीक रखना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से चम्मच से मिक्स करना है। तो मैंने यहाँ इस रेसिपी के लिए पोहा का इस्तेमाल किया है, तो चाहो तो आप यहाँ बारीक सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी यहाँ ये अलग तरीके का पोहा से बना टेस्टी और बिल्कुल ऑयल फ्री ऐसा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो आप इस तरह से बना के इसे गर्मा गर्म नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.